हेलो एवरीवन, आज हम बना रहे हैं अमचूर की खट्टी मीठी वाली चटनी। इसे अमचूर पाउडर से हमने बनाया है। होली पे इसका भी बहुत यूज़ होता है क्योंकि कई लोग चाट, पापड़ी चाट, दही बड़े या फिर टिक्की बनाते हैं घर पर ही। तो चलिए फिर आज मैं आपको बताती हूँ कि अमचूर पाउडर से किस तरीके से इसको बनाया जाता है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं और अगर ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो सबसे पहले हमने गैस के ऊपर बर्तन रख दिया है एक और इसमें 8tbsp amchoor powder डाला है। 50 ग्राम के करीब ही अमचूर पाउडर है, ये इसमें डाल देंगे और आधा कप हम इसमें पानी डाल देंगे। और अब हम इनका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेते हैं। सबसे पहले एक भी लंग्स नहीं होना चाहिए, तो अच्छे से इसका स्मूथ एकदम पेस्ट बनाना है हमें। तो ये देखिए इस तरीके का पेस्ट जो है हमने एकदम गाढ़ा सा पेस्ट हमने तैयार कर लिया है। तो अब हम इसमें 1 कप पानी और डाल देंगे और गैस को ऑन कर देते हैं। तो गैस ऑन करने के बाद फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और 1 से 2 मिनट तक इसी तरीके से देखिए इसको चलाते हुए मिक्स करते हुए हमें इसे पकाना है। तो ये देखिए 1 से 2 मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें चीनी ऐड करते हैं। तो ये एक छोटा कप मैंने चीनी लिया है, ये 150 ग्राम के करीब, और एक छोटा कप मैंने गुड़ लिया है। दोनों को मिक्स करके डाल रही हूँ मैं, आप चाहे तो चीनी भी डाल सकते हैं या फिर गुड़ ही यूज़ कर सकते हैं। तो मिक्स कर लेंगे और जब तक गुड़ हमारा गल नहीं जाता तब तक इसी तरीके से चलाते हुए इसे पकाएंगे। तो गुड़ जो है हमारा गल चुका है। तो अब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आधा चम्मच और आधा चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे। छोटे चम्मच डाला है मैंने क्योंकि थोड़ी खट्टी मीठी और चटपटी सी ये चटनी होती है, तो इसलिए मैंने मिर्च का यूज़ करा है इसमें। अगर आप नहीं करना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। और 1 से 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसको पकाएंगे हम। और इसके बाद हम इसमें अब तो ये मैंने कच्चा ना, सूखा हुआ नारियल लिया है, बारीक कटा हुआ, ये इसमें डाल देंगे। और 10 से 15 किशमिश लिए हैं, ये इसमें डाल देते हैं। और अगर आपके पास खजूर के बीज हैं या फिर आप कोई और ड्राई फ्रूट्स पसंद करते हैं तो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसको हम मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा मैंने फूड कलर डाला है, ज़रूरत नहीं थी वैसे, पर फिर भी थोड़ा सा इसका कलर डार्क करने के लिए मैंने इसमें डाला है फूड कलर। तो एक चुटकी मैंने फूड कलर डाला है और फूड कलर डालने के बाद 1 से 2 मिनट इसको हमें और पकाना है, क्योंकि आप देख सकते हैं काफ़ी गाढ़ी पकाते पकाते हमारी ये जो चटनी है काफ़ी थिक हो चुकी है। तो चट अब कर देंगे गैस को बंद और चटनी हमारी ये डन हो गई है। तो ठंडा करने पे हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए एकदम गाढ़ी चटनी हमारी ये तैयार हुई है, बहुत ही देखने में टेस्टी लग रही है। तो आप किसी को इसको सर्व करेंगे किसी भी चीज़ के साथ तो कोई आपको नहीं कह सकता कि आपने इमली से नहीं अमचूर पाउडर से बनाई है। तो ज़रूर ट्राई करें रेसिपी। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये amchoor ki chatni की रेसिपी कैसी लगी।